हेलो एवरीवन, आज हम लोग array join method के बारे में पढ़ेंगे कि array join method क्या करता है। ओके, सो यहाँ पे मैंने डब्ल्यू थ्री स्कूल की डॉक्यूमेंटेशन ओपन की है जिसमें array join के मेथड के बारे में आ, लिखा हुआ है। सो, यहाँ पे इन्होंने क्या किया है, एक फ्रूट्स नाम का एक एग्जांपल लिया है, फ्रूट्स नाम का एक एरे लिया है जिसमें banana, orange, apple and mango है and let text equal to fruits dot join किया है। सो, ये ज्वाइन जो मेथड है ये क्या करता है, ये जितने भी एरे के अंदर जितने भी एलिमेंट है उनको ज्वाइन कर देता है। सो सपोज यहाँ पे banana, orange, apple and mango लिखा है तो ये उसको क्या रिटर्न करेगा, banana comma orange comma apple comma mango. So ये रिटर्न टाइप जो ये रिटर्न करेगा वो as a string type return करेगा, मतलब जितने भी एलिमेंट है उन सबको क्या कर देगा, जोड़ करके एक स्ट्रिंग रिटर्न कर देगा। एंड join method क्या होता है कि यहाँ पे उसको पैरामीटर चाहिए होता है। बाय डिफ़ॉल्ट अगर हम पैरामीटर नहीं पास कर रहे हैं तो वो कॉमा के साथ सेपरेट करके देगा, कॉमा के साथ क्या है उसको सेपरेट करके देगा। अगर हम कोई पैरामीटर पास कर देते हैं तो उस पैरामीटर के साथ क्या है हमारे जो भी एलिमेंट है वो सेपरेट होकर के आएंगे। सो, मैं ये एग्जांपल आपको कंसोल में रन करके दिखाता हूँ और इसके बाद फिर एक्सप्लेन करता हूँ। सो, यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, एक एरे ले लेता हूँ, const fruits equal to banana, orange, apple and mango है। एंड अगर मैं इसमें फ्रूट्स डॉट ज्वाइन करूँ एंड ज्वाइन में कोई भी पैरामीटर पास ना करूँ तो ये मुझे क्या रिटर्न करेगा, बनाना कॉमा, यहाँ पे देखिए सेपरेट सेपरेटर क्या है, कॉमा है, banana comma orange comma apple comma mango. And यहीं पे अगर मैं फ्रूट्स डॉट ज्वाइन में क्या कर दूँ, यहाँ पे कोई भी सेपरेटर ऐड कर दूँ, मान लीजिए मैं एंड सेपरेटर ऐड कर देता हूँ, एंड के पहले और लास्ट में मैं स्पेस दे देता हूँ, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, देखिए पहले बनाना था, यहाँ पे बनाना आ गया, इसके बाद फिर क्या आ गया, मैंने सेपरेटर क्या दिया, एंड दिया है स्पेस के साथ, तो यहाँ पे एंड आ गया, इसके बाद फिर ऑरेंज आ गया, फिर इसके बाद यहाँ पे फिर से एंड आ गया, एंड इसके बाद फिर से ये एप्पल आ गया, एंड इसके बाद फिर से अगले सेपरेटर आ गया, एंड एंड मैंगो आ गया। सो यहाँ पे ये है कि अगर मैं ज्वाइन के साथ कोई भी पैरामीटर पास नहीं करता हूँ तो ये बाय डिफ़ॉल्ट क्या करेगा, कॉमा के साथ उसको ज्वाइन करके उस एरे के एलिमेंट को शो करेगा, एज ए स्ट्रिंग रिटर्न करेगा। और अगर मैं कोई पैरामीटर पास करता हूँ तो उस पैरामीटर के साथ वो उसको सेपरेट करके देगा, एज ए स्ट्रिंग रिटर्न करेगा। अब सपोज यहाँ पे मैं कुछ भी और कोई भी वैल्यू यहाँ पे जैसे डैश डैश कर देता हूँ तो ये डैश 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 के साथ वो उसकी वैल्यू सेपरेट करके देगा, बनाना, ऑरेंज, एप्पल और मैंगो। सो, इसमें यही है, join method में क्या है कि अगर आप कोई पैरामीटर के पैरामीटर पास करते हैं तो वो उस पैरामीटर के साथ उस वैल्यू को सेपरेट करके देगा और इन द एंड वो आपको स्ट्रिंग रिटर्न करेगा। लेकिन अगर आप कोई भी पैरामीटर पास नहीं करते हैं तो वो उसको क्या करेगा, कॉमा के साथ उसको जितने भी एरे के एलिमेंट हैं उन सबको कॉमा के साथ ज्वाइन करके उसकी वैल्यू को देगा। आई होप आपको ये वीडियो समझ में आई होगी। थैंक्स।